हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं dal mill machine के बारे में। मेरे राजस्थान में तो दाल बाटी फेमस है और दालें काम में ली जाती है सबसे ज्यादा चने की दाल, उड़द की दाल और मूंग की दाल। आपके एरिया में, आपके शहर में, आपके राज्य में या फिर आपके गांव में कौन सी दालें यूज में आती है, आप हमें कमेंट करके बताइए। तो चलिए, तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ये dal mill machine क्या होती है और इसका उपयोग कैसे करते हैं, इसकी सर्विस मेंटेनेंस क्या है, कीमत क्या है, गारंटी कितनी है और आप इसे कैसे खरीद सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि dal mill plant क्या है। अब यहां पे जो मशीन देख रहे हैं आप, वो यानी कि dal mill plant है। यानी कि इस मशीन से जितनी भी दालें बनानी हैं वो आप इस मशीन से बना सकते हैं। अब नेक्स्ट सवाल आता है कि दालें कौन-कौन सी बना सकते हैं। तो यहां पर चना, उड़द, मूंग, चौला, वटला, यानी कि जितनी भी दालें हैं वो सारी दालें आप इसमें बना सकते हैं। अब आपके माइंड में ये नहीं चलेगा कि हमें ये दाल भी इसमें बना सकते हैं क्या, सभी तरह की दाल इसमें बना सकते हैं। अब यहां पर एक सवाल आता है कि ये जो dal mill plant है इसके साथ में हमें क्या-क्या मिलेगा। तो आप देख रहे हैं ये पूरा प्लांट है वो एज इट इज आपके घर पहुंचने वाला है। इसके साथ में आप देख रहे हैं साथ यहां पर बेल्ट मिलेगा, जो पुली भी इसके साथ में है, और इसके साथ में जो जाली है, यानी कि अलग-अलग प्रकार की दालें बनाने के लिए अलग-अलग प्रकार की जाली, तो यहाँ पर 9 जाली आपको मिलने वाली है। इसके साथ में जो पाइप है पूरा, यानी कि एज इट इज ये प्लांट अभी आपको इस वीडियो में दिख रहा है वैसा का वैसा प्लांट आपको मिलने वाला है। तो चलिए, तो अब हम यहां पर बात करने वाले हैं कि इसे ऑपरेट कैसे करते हैं, कैसे चलाते हैं, दालें कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले तो इसको कोई भी ऑपरेट कर सकता है, चाहे लेडीज है या फिर जेंट्स है, बच्चे से दूर रखें आप। चलिए, तो आज मैं यहां पर चने की दाल बना के दिखाता हूं। तो सबसे पहले आप चना लीजिए और चने को 1 से 1.5 घंटे गर्म पानी में भिगो दीजिए। उसके बाद में आप इसे पूरे दिन सुखा दीजिए धूप में, और शाम को आप इसे छांव में ले लीजिए, क्योंकि रात को जो ओस गिरती है उससे चने खराब हो जाते हैं। मॉर्निंग में आइए, हमारा प्लांट ये है। अब प्लांट के साथ में जो केबल है, केबल के यहाँ पर आपको 16 एम्पियर का 3 पिन यूज करना है। वो आप सीधा आपके जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है वहां पे आपको लगाना है। याद रहे ये सिंगल फेस में भी चलता है और 3 फेस में भी चलता है। 3 एचपी का इसमें मोटर लगा हुआ है। और उसके बाद में यहां पर आप देख रहे हैं कि ये जो प्लांट है वो चालू हो गया है। अब यहां पर जो हॉपर है उस हॉपर में हमें चना डालना है। चना मैंने डाल दिया है। उसके बाद में यहां पर आप देख रहे हैं कि ये कुछ इंटरनल प्रोसेस है जो आपको अंदर दिखाई नहीं देता है। यहां पे जो चने हैं उसकी ग्राइंडिंग होती है, यानी कि जो दाल बनती है वो प्रोसेस यहां पे है। उसके बाद में सारा माल यहां पे आता है इस हॉपर में।
इस हॉपर में आने के बाद यहां पर आप देख रहे हैं कि एक पाइप लगा हुआ है। इस पाइप का काम रहता है, आगे एक ब्लोवर लगा हुआ है और जो दाल बन रही है उसके साथ में जो छिलके हैं वो छिलके सारे ये उठा लेता है और वहां चले जाते हैं। उसके बाद में आप देखते हैं आगे की प्रोसेस होती है शॉर्टिंग प्रोसेस। तो फर्स्ट में जो यानी कि कनकी होती है, जो दाल कट जाती है, वो यहां पे निकल जाएगी। उसके बाद में ये वाला जो है उसमें जो फाइन मटेरियल है, जो पूरा दाल बनकर है, आप देख रहे हैं इसके साथ में कोई भी छिलका भी नहीं है। ऐसा नहीं है कि साथ में छिलका आ रहा है। और इसके साथ में जो आगे वाला जो है उसमें अगर मान लीजिए कोई मोटी दाल रह गई है वो यहाँ पे आएगी, और अगर इसमें अगर कोई भी बड़ा चना रह गया है तो वो यहाँ पे आएगा। कितना अच्छा देखिए आप, पूरी शॉर्टिंग होती जा रही है। इस वीडियो में एक बार पूरा देखिए, उसके बाद कमेंट करना कोई भी दिक्कत आती है या फिर कमी रह रही हो। यहां पर आप देख रहे हैं कि एक पाइप और लगा हुआ है, वहां पे तो छिलके उठ ही गए, लेकिन मशीन है, अगर मान लीजिए आगे और छिलके आ जाते हैं तो यहां पे वापस से ये छिलके यहां पे आ जाते हैं। यहां पे आप देख रहे हैं ये ब्लोवर लगा हुआ है। अब ये जो ब्लोवर है उसका काम है सारे छिलके उठाना, और यहाँ पे एक बैग लगाना होता है, उस बैग में यहाँ पर सारे छिलके इकट्ठे हो जाते हैं। अब यहाँ पर एक प्रोसेस और आप देख रहे होंगे कि आप सोच रहे होंगे कि नीचे की तरफ यहाँ पे ये बैग क्यों लगाया है। अब यहाँ पे ग्राइंडिंग होती है तो अब कहीं ना कहीं तो यानी कि हल्का फुल्का आटा बनता ही है, यानी कि चूरा हो जाता है, तो वो चूरा इसमें निकल जाता है। ये पूरी प्रोसेस आप देख रहे हैं जहां पे दाल बन रही है। सेम ऐसी की ऐसी प्रोसेस तुअर में भी होती है, मूंग में भी होती है, उड़द में भी होती है। जितनी भी दालें बनाते हैं उसमें सेम ये की ये प्रोसेस होती है। अगर आपको और कुछ समझना है आप हमें कमेंट करके बताइए। अब यहां पर आप देख रहे हैं कि जो फाइन दाल है यहां पर दिखाई दे रही है, लेकिन अब माइंड में यह भी चलता है कि एक घंटे में हमें प्रोडक्शन कितना मिलेगा, तो यहां पर 80 से 100 किलो प्रोडक्शन मिलता है। अब मैंने यहां पे एवरेज इसलिए बताया है कि अलग-अलग मटेरियल का अलग-अलग प्रोडक्शन देखने को मिलता है। अब यहां पर यह भी जान लेते हैं कि हमें स्पेस की जरूरत कितनी पड़ती है। क्या हम घर से भी शुरू कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल, आप घर से भी शुरू कर सकते हैं। आपको कोई बड़ा प्लांट वगैरह ऐसा कुछ बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, टीन शेड का ऐसा अलग से कोई बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके घर में जो आंगन है उसमें भी रख के आप शुरू कर सकते हैं, आपका छोटा कमरा है वहां पे भी शुरू कर सकते हैं। चलिए इसकी साइज के बारे में बात कर लेते हैं। तो 6, 6 और 4, ये इतनी सी, यानी कि 6 फीट तो इधर और 6 फीट उधर और 4 फीट इधर। अब यहां पर अगर आपका मटेरियल वगैरह की बात करते हैं और इसके लिए यानी कि मुश्किल से दस इंटू बारह का अगर रूम है तो आप सारा सब कुछ यहां पे हो सकता है। अब यहां पर बात कर लेते हैं सर्विस, मेंटेनेंस एंड सेटिंग की।
अगर मैं मेंटेनेंस की बात करता हूं और सर्विस की बात करता हूं तो लो मेंटेनेंस है, बिल्कुल जीरो मेंटेनेंस है। आपको यहां पे किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं रहेगी। सबसे पहले आप यहां पर जो भी आप मटेरियल डाल रहे हैं उसके बाद में यहां पर एक छोटी सी सेटिंग दे रखी है, इसको आपको बाहर खींचना है हल्का सा एक इंच के बराबर। तो यहां से जो चना है इसमें आ जाएगा। अब यहां पे 15 सेकंड के बाद यहां पे आप देख रहे हैं ये जो है इसको आपको खोलना है। तो यहां पे ये हॉपर में आ जाएगा। हॉपर में ये यहां पर जो है वो कंप्लीट यहां पर जो दाल बन के आई है और विथ छिलका है। अब यहां से ये है, इसको आपको खोलना है और उसके बाद में सारी प्रोसेस मैंने बताई दी है। ये तो हो गई इसकी सेटिंग की बात। अब यहां पर अगर मेंटेनेंस की बात करते हैं तो जीरो मेंटेनेंस से मैंने पहले ही बता दिया है। सिर्फ यहां पर आप देख रहे हैं पेडेस्टल है, इसमें आपको महीने में एक बार ग्रीस कर लेना है। वो भी डिपेंड करता है कि आप इसे कितना चला रहे हैं, ज्यादा चला रहे हैं तो ज्यादा बार आपको ग्रीस करना पड़ेगा और कम चला रहे हैं तो कम बार ग्रीस करना पड़ेगा। इसके बाद में अपन गारंटी की बात करते हैं तो जो इलेक्ट्रिसिटी मोटर है उसकी एक साल की रिप्लेसमेंट गारंटी मिलती है, इसलिए कोई भी दिक्कत आती है तो आपको रिप्लेसमेंट में मिलेगा। और भी यानी कि अगर कोई भी पार्ट्स में दिक्कत आ जाती है तो कंपनी आपके साथ में है और आपको पूरा गाइड करेगी वहां पे। अब यहां पर बात करते हैं कीमत की और खरीदने की। तो यहां पर कीमत नहीं बताने वाला हूं, इसलिए नहीं बताने वाला हूं कि आज जो मशीन है 2023 में उसमें जो मटेरियल लग रहा है उसकी कीमत अलग है। अगर आप इस वीडियो को 10 साल बाद देख रहे हैं तो जो गवर्नमेंट रूल्स के हिसाब से जो प्राइस है वो इंक्रीज हो जाती है, तो इसमें मशीन में भी जो प्राइस है उसमें चेंजेस आ जाते हैं। और खरीदने के लिए आप दिए गए नंबर हैं उस पर आपको कॉल करना है और आप घर बैठे भी खरीद सकते हैं, साथ में ही आप राजकोट विजिट करके भी आप इसे खरीद सकते हैं। इसके साथ में सबसे बड़ी बात यह है कि ये इतनी हैवी मशीन है, उसके बाद भी आपको यहां पर फ्री डिलीवरी मिलने वाली है। अब कहां तक मिलेगी? आपके घर के पास में जो भी नियरेस्ट यानी कि सेंटर है, ट्रांसपोर्ट सेंटर है या कुरियर सेंटर है, वहां तक आपको फ्री डिलीवरी मिलने वाली है। आपने इस वीडियो को पूरा देखा है, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा है तो ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर कर देना है। और हाँ, आपके शहर में या फिर आपके कंट्री में या फिर आपके गांवों में कौन सी दालें ज्यादा यूज में होती हैं, आप हमें कमेंट करके बताएं। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, लाइक करना है। साथ में ही आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप इसे सब्सक्राइब करें, साथ में ही बेल आइकन को जरूर हिट करें। अगर आप इस वीडियो को किसान टीवी फेसबुक पेज पर देख रहे हैं, जहां पर जुड़े हुए हैं लाखों किसान, आप नहीं जुड़े हैं तो तुरंत फॉलो करें और अभी जुड़े। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद, वंदे मातरम।